तो ये दो क्वेश्चंस जो अभी मैंने करवाए हैं, बिलो वाला और ये वाला, इससे आपका आपकी 14.3 एकदम कंप्लीट हो गई और एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी आ गया मोर देन वाला। तो I hope आप स्टैट में कोई भी क्वेश्चन में आप नहीं फंसोगे, बट अभी एक लेक्चर में आपको इसका और दूंगा जिसमें और अच्छे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपके लिए लेके आऊंगा। और इन तीनों, अ, मेजर्स ऑफ जो सेंट्रल टेंडेंसी हम कर रहे हैं, मीन मीडियन मोड, इनमें एक रिलेशन रहता है, वो रिलेशन भी हम डिस्कस करेंगे और उस पर बेस भी हम कुछ क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। तो मोर देन में ये लोअर लिमिट्स बन जाती हैं, लोअर लिमिट्स बन जाती हैं, अपर लिमिट आप खुद ही लिख लोगे क्योंकि टेन टेन का जंप यहाँ पे चल रहा है, और फ्रीक्वेंसी मैंने बताया कैसे कॉन्सेक्यूटिव नंबर को माइनस करके यहाँ पे लिखते जाना है बस। <laughs> तो जब तक आपको इसकी बेसिक नॉलेज ना हो कि एक्चुअली इसके अंदर डेटा क्या हमें बता रहा है, तो यहाँ पर कई बार हम सिली मिस्टेक्स कर देते हैं। तो अगर आपको ये समझ में आ गया तो ग्रुप्स बनाने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। मैंने आपको शॉर्टकट भी सिखा दिया, लोअर लिमिट फिर then upper limit लिखो, यहाँ फ्रीक्वेंसीज कैसे निकालनी है कॉन्सेक्यूटिव नंबर को। बच्चे बिल्कुल सही करके आते हैं, कोई सिली मिस्टेक नहीं होती, बट टाइम बहुत लगाते हैं। आपने टाइम कैसे बचाना है इस टाइप के क्वेश्चंस में, वो मैं आपको अभी यहाँ पूरी कैलकुलेशन करके बताऊंगा। जैसे मैं कैलकुलेशन कर रहा हूँ ऐसे ही कैलकुलेशन करना एग्जाम में, आपका टाइम बचेगा, कोई कंफ्यूजन आपको नहीं होगी। ध्यान से देखो यहाँ पर मेरे बच्चे, सबसे पहले एज you know median वाला क्वेश्चन है तो आपको सी एफ चाहिए।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? I hope आप अच्छे से होंगे। मेरे बच्चे, as you know we are preparing for term two exam. तो अभी हम आपकी NCERT से चैप्टर नंबर 14 कर रहे हैं, that is statistics. मेरे बच्चे बहुत ज़्यादा ईजी चैप्टर है ये, बहुत ज़्यादा ईजी है। इसमें आपको कुछ चार फॉर्मूले बेसिक वाले याद करने हैं ग्रुप डेटा के लिए। नंबर वन, मीन के दो फॉर्मूले आपके सिलेबस में हैं, direct method and assumed mean method. एक आपको मोड का फॉर्मूला याद करना है फॉर ग्रुप डेटा और एक आपको मीडियन का फॉर्मूला याद करना है। और चारों फॉर्मूले मैं आपको सिखा चुका हूँ। इसके साथ मैंने अनग्रुप डेटा के लिए मीन मीडियन मोड कैसे निकालते हैं वो भी मैंने फर्स्ट लेक्चर में आपको सिखा रखा है, राइट। तो मेरे बच्चे इस चैप्टर के अंदर जितने भी कॉन्सेप्ट हैं मीन मीडियन मोड, उनके जो फॉर्मूले हैं, सारी चीज़ें डिस्कस हो चुकी हैं। तो आज के लेक्चर में मैं आपको इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवाने वाला हूं, जिसमें 14.3 के दो क्वेश्चंस कवर हो जाएंगे, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपके स्कूल में अगर प्री बोर्ड होने जा रहे हैं या फिर आप फाइनल की तैयारी कर रहे हो तो फाइनल में भी इन क्वेश्चंस के आने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। एक क्वेश्चन आपका मिसिंग फ्रीक्वेंसी वाला, किसी ग्रुप की कोई फ्रीक्वेंसी मिस है, आपको उसको फाइंड करना है, या फिर कई बार दो ग्रुप्स की फ्रीक्वेंसीज मिस होती है, उनको फाइंड करना, कुछ मीन मीडियन या मोड हमें गिवन रहता है। तो 14.3 में एक क्वेश्चन ऐसा है और बहुत से बच्चे उसमें थोड़े कंफ्यूज हो जाते हैं, तो भाई वो क्वेश्चन मैं इस लेक्चर में कवर करने वाला हूं। सेकंड, कुछ डेटा आपको इस तरह से गिवन होता है, बिलो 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 बिलो, आगे कुछ फ्रीक्वेंसी गिवन होती है, या फिर more than more than more than more than लिखा रहता है, आगे कुछ फ्रीक्वेंसीज गिवन होती है। उसमें भी देखा गया है कि बच्चे थोड़ी सिली मिस्टेक्स करते हैं। मानो बिलो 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 वाला क्वेश्चन है और उसके सामने जो कॉलम बना हुआ है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का या नंबर ऑफ किसी भी ऑब्जेक्ट का, तो बच्चे उसको फ्रीक्वेंसी समझ लेते हैं ग्रुप की। बच्चे मेरे ग्रुप की फ्रीक्वेंसी वो नहीं होती है, क्योंकि आप उसको ग्रुप की फ्रीक्वेंसी समझ लेते हो और आगे Cumulative Frequency ढूंढ रहे होते हो उन्हीं फ्रीक्वेंसी से, वो गलत हो जाता है।
तो वहां पर ये मोर देन या बिलो वाले क्वेश्चन से ग्रुप्स कैसे बनाने हैं क्विकली, वो मैं आपको आज सिखाने वाला हूं। पहले अंडरस्टैंडिंग पूरी बताऊंगा कि क्या मतलब होता है उस बिलो एंड मोर का मतलब क्या है, फिर उन, उन क्वेश्चंस को हमने जल्दी से कैसे करना है, ग्रुप्स में कैसे कन्वर्ट करना है, ग्रुप्स कैसे बनाने हैं, फ्रीक्वेंसी कैसे जल्दी से लिखनी है, और उसके बाद का कॉलम वो तो हम बना ही लेंगे। तो ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज कवर होने वाले हैं। आप नोटबुक पेन लेके बैठो मेरे साथ और इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो, राइट। सो लेट्स स्टार्ट। तो मेरे बच्चे, हम आपकी क्लास की ही एग्जाम्पल लेंगे, वहीं से डेटा कलेक्ट करेंगे, उससे आपको अच्छे से समझ में आएगा। प्रीवियस जो लेक्चर्स मेरे हुए हैं स्टैट के, तो मैंने आपकी क्लास की ही एग्जाम्पल ली है, तो बच्चों का काफी अच्छा रिस्पॉन्स आया है। बच्चे कह रहे हैं सर मजा आ गया, तो हमें समझ में आ रहा है बड़े आराम से। तो देखिए फिर आपकी क्लास की ही एग्जाम्पल लेके हम चल रहे हैं। मेरे बच्चे, let us suppose आपके स्कूल में आपका टेस्ट हुआ, मैथ्स का टेस्ट हुआ 100 मार्क्स का। कितने मार्क्स का? 100 मार्क्स का आपकी क्लास का टेस्ट हुआ, ठीक है। तो ये डेटा आपको इस फॉर्म में दिया गया जैसे अभी मैं लिखने वाला हूं। 100 मार्क्स का टेस्ट हुआ, याद रखना। तो फर्स्ट कॉलम में आपको ऐसे बना के दे दिया गया। ये डेटा जो हमें गिवन है, इसके बाद हमें क्या फाइंड करना है, मीन हो, मोड हो, मीडियन हो, उसकी कोई टेंशन नहीं है, वो हम कर चुके हैं, वो हमें आता है। लेकिन हमारी प्रॉब्लम क्या है कि डेटा अगर इस फॉर्म में है ना, मोर देन एंड बिलो की फॉर्म में, हमें कंफ्यूजन हो रही है सर ये फ्रीक्वेंसी है कि क्यूमुलेटिव है, उसी को हमने आज अच्छे से समझना है। तो मेरे बच्चे यहां पर जो मार्क्स मैंने आपको इस तरह से बताए, तो मैं ऐसे बोल रहा हूं मोर देन और इक्वल टू 20। ये जो 20 मैंने लिखा ना, ये मिनिमम मार्क्स है आपकी क्लास के, मिनिमम मार्क्स। लेकिन अगर कोई बच्चा ले रहा है सबसे कम मार्क्स तो वो है 20, राइट। तो आपकी क्लास की कुछ हम स्ट्रेंथ कंसीडर कर लेते हैं कि आपकी क्लास की स्ट्रेंथ 40 है या 45 है या 50 है, ऐसा मान लेते हैं। Let us suppose आपकी क्लास की स्ट्रेंथ है, अ, 40। कितनी स्ट्रेंथ है? 40। तो ये जो मैं लिख रहा हूं इसका मीनिंग अंडरस्टैंड करें, मोर देन आर इक्वल टू 20, यानी वो बच्चे जिन्होंने 20 या 20 से ज्यादा मार्क्स लिए, और मैंने बोला ये मिनिमम मार्क्स हैं आपकी क्लास के 20, तो ऐसे कितने बच्चे हैं जो 20 या 20 से ज्यादा मार्क्स ले रहे हैं? तो भाई पूरी क्लास के ही बच्चे होंगे <laughs> क्योंकि ये मिनिमम मार्क्स हैं 20। तो मिनिमम मार्क्स अगर 20 आ रहे हैं तो बाकी सभी तो उससे ज्यादा ही ले रहे होंगे ना, तो ज्यादा कितने? पूरी क्लास के बच्चे। तो यहां पर आएगा इसके सामने 40। तो ये होता है आपका नंबर ऑफ स्टूडेंट्स। कभी भी आप मोर देन वाला क्वेश्चन देखेंगे, कभी भी आप कहीं पर भी आपको अगर एग्जाम में भी आएगा, यहां पर जो मोर देन लिखा होता है ना, यहां जो नंबर होता है, इसके आगे वाले जो नंबर है इससे बड़े ही बनते जाते हैं, एक पर्टिकुलर गैप से वो चलता है। और यहां पे जो नंबर होगा, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स होंगे या नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स होंगे, कुछ भी होगा, ये सबसे बड़ा नंबर होता है, सबसे बड़ा नंबर। इसके बाद ये नंबर छोटे होते जाते हैं, कभी भी इसके बाद बड़ा नंबर नहीं आएगा अगर वो डेटा इस तरह से ले रहा है मोर देन का।
ठीक है, तो मोर देन और इक्वल टू 20 कितने स्टूडेंट्स हैं, पूरी क्लास ही है भाई, 20 और 20 से ज्यादा वाले पूरी क्लास ही है, 40 बच्चे। ठीक, पहला कॉलम समझ में आ गया, पहली बात समझ में आ गई। इसके बाद लिखा रहता है, अब ये बार बार नहीं मैं लिख रहा हूं, इसको मैं ऐसे डैश से लिख रहा हूं, लिखा हुई डैश का मतलब है मोर देन और इक्वल टू, यहां पे नंबर लिख रहा हूं, लेट it be 30। वो बच्चे जिन्होंने 30 या 30 से ज्यादा मार्क्स लिए, तो उसमें से वो बच्चे हमारे डिलीट हो जाएंगे, वो बच्चे हमने नहीं लेने हैं जो 20 और 30 के बीच में मार्क्स ले रहे हैं, वो नहीं लेने। तो मोर देन 30, ऐसा सोचो इसको, मोर देन 30 कितने, यहां पर कोई भी नंबर डाल देता हूं, let us suppose it is 38। अब ये दो कॉलम को रीड करके मेरे को आप ये बता सकते हो कि 20 और 30 के बीच में कितने स्टूडेंट्स आ रहे हैं। अगर मैं ग्रुप बनाऊं कि यार 20 और 30 के बीच में कितने स्टूडेंट्स हैं, तो आप यहां से मेरे को बता पाओगे सर वो तो दो बच्चे हैं, क्योंकि 20 से ज्यादा कितने स्टूडेंट्स हैं 40, और 30 से ज्यादा कितने हैं 38। तो इस 30 से ज्यादा जो 38 है इसमें 20 वाले तो आ नहीं सकते क्योंकि स्पेसिफिक कर रहे हैं वो 30 से ज्यादा वाले 38 है, तो दो बच्चे 20 और 30 के बीच में। तो वो स्टूडेंट जो 20 और 30 के बीच में मार्क्स ले रहे हैं, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने 2। यही आपको बनाना होता है ग्रुप्स जो मैं अभी आपको सिखा रहा हूं। अभी तो डिटेल में बता रहा हूं, इसका शॉर्टकट बताऊंगा कि डेटा देखा फटाक से class intervals कैसी बनती हैं, कैसे फ्रीक्वेंसी लिखनी है जल्दी से। पहले तो एक्सप्लेनेशन चलेगी पूरी, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट लिख दिया मोर देन, यहां पर, uh, I am writing 40, 10-10 का, uh, जंप चलना है, ये हमेशा फिक्स होगा, ठीक है। तो मोर देन 40, वो बच्चे जो 40 या उससे ज्यादा मार्क्स ले रहे हैं, तो क्या मैं यहां पर वापस इससे बड़ा नंबर लिख सकता हूं? नहीं लिख सकता, इससे छोटा ही नंबर आएगा। तो here I am writing 30। वो स्टूडेंट्स जो 40 या 40 से ज्यादा मार्क्स ले रहे हैं तो वो कितने हैं 30 स्टूडेंट्स हैं। तो मैं आपको पूछूं यार 30 और 40 के बीच में कितने स्टूडेंट्स आए, वो बच्चे जो 30 और 40 के बीच में मार्क्स ले रहे हैं, तो आपने यार 38 में से 30 को माइनस करना है, वो जो ग्रुप बनाया होगा उसके सामने, यानी 8 बच्चे वो हैं, 8 बच्चे हैं जो 30 और 40 के बीच में मार्क्स ले रहे हैं। That's all. ऐसे ग्रुप्स बनते जाएंगे। तो ये डेटा को मैं कंप्लीट कर देता हूं जो हमें गिवन है, तो फटाक से हम लिखते हैं। तो more than or equal to, here I am writing 50, then 60, then 70, then 80, then 90। क्या मैं यहां पे लिखूंगा लास्ट कॉलम में more than or equal to 100? More than 100, आपका टेस्ट ही 100 मार्क्स का हुआ है, तो मैं यहां पर मोर देन 100 तो लिख ही नहीं सकता। हाँ ये जरूर लिख सकता हूं मोर देन 90, हाँ भाई मोर देन 90 मार्क्स लिए 100 तक मार्क्स जा सकते हैं, इसके बाद नहीं आएगा, ये 90 तक पैक हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर मैं स्टूडेंट्स लिख लेता हूं रेंडमली अपनी इच्छा से, यहां 30 लिखा, let us suppose here I am writing, इसी से कम ही लिखना है, डेटा आप नोट करें अगर कोई क्वेश्चन आता है तो आगे ये डिक्रीजिंग ऑर्डर में ही चलेगा number of students, it is obvious. तो here I am writing 20, here writing ट्वेंटी से ज़्यादा तो नहीं लिख सकता। Here I am writing fifteen, here I am writing fourteen, here I am writing thirteen and here I am writing let us suppose seven. तो यहां पर इस डेटा की जो नॉलेज है आई होप आपको हो गई है कि मैं आपको क्या समझा रहा हूं कि ये इंफॉर्मेशन आपके क्लास की मार्क्स की है। पहला कॉलम बता रहा है बीस से ज़्यादा बच्चे जो मार्क्स ले रहे हैं वो चालीस बच्चे हैं, तीस से ज़्यादा वाले कितने स्टूडेंट्स हैं थर्टी एट है, फोर्टी से ज़्यादा वाले थर्टी हैं, ऐसे ये रिड्यूस होता जाएगा। वो बच्चे जिन्होंने नाइन्टी या उससे ज़्यादा मार्क्स लिए, जो बच्चे ने नाइन्टी या नाइन्टी से ज़्यादा मार्क्स लिए वो कितने हैं, सेवन है। तो ये डेटा आपको गिवन रहता है, यहां से आपको class intervals बनानी होती हैं। ये वाला जो कॉलम होता है, ये वाले जो दो कॉलम्स हैं, इनको आपने एग्जाम पे कॉपी पे नहीं लिखना होता, ये क्वेश्चन पेपर पे होता है, इसको क्वेश्चन पेपर पे रहने दो। अरे भाई इनको उठा के कॉपी या क्वेश्चन पेपर पे अपने आंसर शीट पे नहीं लिखना है, आपको इसका सोल्यूशन देना होता है। तो सोल्यूशन के लिए आपको भाई साहब इसको ग्रुप्स में चेंज करना होता है, class intervals में चेंज करना होता है। अब देखो ये कैसे चेंज होता है क्लास इंटरवल में। तो क्लास इंटरवल यहां फिर से आएंगे, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ही आएंगे, और ये नंबर ऑफ स्टूडेंट्स अब हर एक ग्रुप की फ्रीक्वेंसी बनने वाली है। इसको वो फ्रीक्वेंसी मत समझ लेना जिससे आप Cumulative Frequency ढूंढ रहे होते हो, वही गलती लगती है हमें। ये हमारी वो फ्रीक्वेंसी नहीं है जिससे आप Cumulative Frequency निकालते हो, वो ग्रुप की फ्रीक्वेंसी होती है। तो यहां तो ग्रुप बने ही नहीं हुए, यहां तो more than more than more than का डेटा गिवन है, यहां पर आपको अभी ग्रुप्स बनाने हैं। अब देखो पहले में आप लिखोगे ट्वेंटी टू थर्टी पहला ग्रुप, फिर इसका शॉर्टकट भी बताऊंगा कि मैंने कैसे लिखा, चलो मैं अभी बता देता हूं। देखो यहां पर मोर देन में ये जो नंबर होते हैं ना, मोर देन में ये नंबर होते हैं ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी, सिक्सटी, seventy, eighty, ये जो नंबर दिख रहे हैं ये क्लास इंटरवल जो मैं बना रहा हूं ये उनकी लोअर लिमिट्स बनती हैं। फिर से सुनो, मोर देन में ये जो नंबर आपको दिख रहे हैं ये इन class intervals की, इन ग्रुप्स की लोअर लिमिट बनती हैं। तो आपने फिर जल्दी से डेटा को कैसे कन्वर्ट करना है ग्रुप्स में, ये वाले नंबर फटाक से यहां पे लोअर लिमिट में लिख देने। तो देखो पहला नंबर ट्वेंटी आ गया, ट्वेंटी आ गया, फिर ट्वेंटी के बाद यहां क्या आएगा थर्टी, थर्टी के बाद क्या आएगा फोर्टी, फोर्टी के बाद क्या आएगा फिफ्टी, फिफ्टी के बाद क्या आएगा सिक्सटी, सिक्सटी के बाद आएगा सर सेवेंटी, सेवेंटी के बाद एटी, एटी के बाद नाइंटी। तो जितने भी नंबर आपको यहां दिख रहे हैं मोर देन वाले क्वेश्चंस में, फटाक से उनको यहां वर्टिकली लिख लो और ये लोअर लिमिट्स बन चुकी हैं हमारे क्लास इंटरवल की। अब आपके पास यहां पर क्या लिखना है, अरे टेन टेन का जंप चल रहा है तो उस हिसाब से ही चल रहा है। तो twenty to thirty, thirty to forty, forty to fifty, fifty to sixty, sixty to seventy, seventy to eighty, eighty to ninety, ninety to hundred. That's all. Hundred marks का टेस्ट हुआ, यहां क्लोज कर दे। कुछ स्पेसिफिक ना हो तो सिंपली लिख दो मोर देन नाइंटी लास्ट में, वो चलता है।
तो यहां पर आप ये सीखो कि किस तरह से मोर देन डेटा को मैं जल्दी से ग्रुप्स में कन्वर्ट कर पा रहा हूं। आपने यहां से अपना सोल्यूशन स्टार्ट करना है, ना कि इसको कॉपी पेस्ट करना है आंसर शीट पे। डन, बना लिए ग्रुप्स। अब इन ग्रुप्स के सामने आपको नंबर ऑफ स्टूडेंट्स लिखने हैं जो इतने में, इतने के रेंज में आ रहे हैं, वो बच्चे जिन्होंने 20 टू 30 के बीच में मार्क्स लिए। तो भाई साहब यहां पर मैं आपको अभी डिटेल में बता चुका हूं, वो बच्चे जिन्होंने 20 टू 100 <laughs> यानी 20 से ज्यादा कितने बच्चे हैं, वो तो पूरी क्लास ही है। यहां तो ग्रुप्स कुछ बना नहीं हुआ, यहां तो रैंडमली फैला हुआ है पूरा ग्रुप, है ना। 20 और 100 के बीच में 40 बच्चे आ रहे हैं। तो यहां पर उसने स्पेसिफिक कर दिया है ग्रुप कि 20 और 30 के बीच में बताइए कितने स्टूडेंट्स हैं। तो भाई बस इन दोनों नंबर को माइनस करना है। तो यहां पर मैं हाईलाइट कर रहा हूं, इन दोनों नंबर को माइनस करना है, फर्स्ट टू नंबर को माइनस करना है और पहले वाले ग्रुप में लिखना है, उसको फर्स्ट वाले ग्रुप में लिखना है। तो यहां पर आएगा आपका 2। तो 20 और 30 के बीच में 2 स्टूडेंट्स है। ये आपकी फ्रीक्वेंसी क्रिएट हो रही है। इसके बाद आप मीन निकालो, मीडियन निकालो, मोड निकालो, कुछ भी निकालो, वो एज यूजुअल निकालना है जैसे आपने बेसिक क्वेश्चन कर रखे। 30 और 40 के बीच में, तो जैसे आपने इन दोनों को माइनस किया, अब इन नेक्स्ट टू को माइनस करना है, कॉन्जिक्यूटिवली आपने माइनस करते जाना है टू टू नंबर्स को। तो इन दोनों को माइनस करना है, इनका डिफरेंस चल रहा है 8 का, वो नेक्स्ट ग्रुप में आ जाएगा। फिर आपने इनको माइनस करना है, इनका डिफरेंस आ रहा है 10 का, यहां पर आना है। फिर आपने इनको माइनस करना है, डिफरेंस आ रहा है 5 का, नेक्स्ट ग्रुप में आ जाएगा। फिर आपने इनको माइनस करना है, डिफरेंस आ रहा है सर जी 1 का, इधर लिख देना है। फिर आपने इनको माइनस करना है सर, डिफरेंस आ रहा है 1 का, फिर यहां पे लिख देना है सर। फिर आपने इनको माइनस करना है और डिफरेंस कितने का आ रहा है सर, 13 में से 7 सर 6, ठीक है। और लास्ट वाला जो नंबर होता है वो इसी ग्रुप की फ्रीक्वेंसी बन जाती है। मोर देन 90 है ना, देखो मोर देन 90, 7 नहीं है, 90 और 100 के बीच में 7 स्टूडेंट्स आ गए। तो मोर देन में ये लोअर लिमिट्स बन जाती हैं, लोअर लिमिट्स बन जाती हैं, अपर लिमिट आप खुद ही लिख लोगे क्योंकि 10 10 का जंप जहां पे चल रहा है, और फ्रीक्वेंसी मैंने बताया कैसे कॉन्सेक्यूटिव नंबर को माइनस करके यहां पे लिखते जाना है बस। <laughs> तो जब तक आपको इसकी बेसिक नॉलेज ना हो कि एक्चुअली इसके अंदर डेटा क्या हमें बता रहा है, तो यहां पर कई बार हम सिली मिस्टेक्स कर देते हैं। तो अगर आपको ये समझ में आ गया तो ग्रुप्स बनाने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। मैंने आपको शॉर्टकट भी सिखा दिया, लोअर लिमिट फिर then upper limit लिखो, यहाँ फ्रीक्वेंसीज कैसे निकालनी है कॉन्सेक्यूटिव नंबर को माइनस करके, दो दो, अ, मतलब पेयर वाइज इसको माइनस करते जाना है, that's all. इसके आगे क्या कहानी होती है बताइए, क्या निकालना है इसके आगे। Let us suppose आप इसके आगे मीडियन फाइंड करना चाहते हो, तो आपको एक ही कॉलम और एक्स्ट्रा बनाना है, that is CF, cumulative frequency. तो Cumulative Frequency क्या होती है, कैसे हम निकालते हैं, वो सब हम सीख चुके हैं, फिर भी यहां हम आपको निकाल के बता रहे हैं। देखो सबसे पहले आपकी वही फ्रीक्वेंसी आती है ग्रुप, फर्स्ट ग्रुप की Cumulative Frequency सेम, ठीक है, 2 आ गया। फिर 8 एंड 2 सर जी 10 हो गया, फिर 10 एंड 10 सर इसके सामने आ गया 20, फिर 20 एंड 5 सर जी 25, 25 एंड 1 सर जी 26, 26 and 1 sir 27, 27 and 6 sir it is 33, 33 and it is, uh, 40, that's all. और इस फ्रीक्वेंसी का टोटल भी आपके पास 40 आ जाएगा। तो लास्ट क्यूमुलेटिव और टोटल फ्रीक्वेंसी सेम ही होती है, दैट्स ऑल। मानो आपको आगे मीन निकालना है, मीन तो भाई यहाँ class intervals आपने बना दी हैं, एक्स आई वाला कॉलम बना लो, एफ आई एक्स आई को इंटू करो, direct method से मीन आ जाएगा। अगर आपको मोड निकालना है तो कोई भी कॉलम आगे नहीं बनाना है, हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी देखो इसमें कौन सी है, 10 आ रही है, ये एफ वन हो गया, ये एफ जीरो हो गया, ये एफ टू हो गया, मोड का फॉर्मूला आपको याद अप्लाई करो, दैट्स ऑल। तो भाई इस क्वेश्चन के आने के चांसेस बहुत ज्यादा आपके बोर्ड एग्जाम में, मोर देन एंड बिलो वाला। तो I hope इसके आगे यार आप मीडियन फाइंड कर सकते हो। अगर आपको ये फाइंड करना नहीं आता मीडियन, मोड या मीन, तो मेरे जो प्रीवियस लेक्चर है इस चैप्टर के वो देख लो, आराम से आप सीख जाओगे how we can find mean, median and mode. तो मेरे बच्चे I hope it is clear. अब हम बात करते हैं कि अगर ये डेटा आपको मोर देन नहीं बिलो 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 इस फॉर्म में गिवन हो तो फिर हम क्वेश्चन को कैसे करेंगे। मेरे बच्चे वो क्वेश्चन भी बड़ा मस्त रहता है, उसमें भी कोई टेंशन नहीं है। मोर देन समझ में आ गया तो बिलो भी समझ में आ गया। अब खुद से आप एग्जाम्पल्स बना सकते हो, आप खुद से एग्जाम्पल्स बना सकते हो। आप क्लास की एग्जाम्पल लो और वहां लिखो वो बच्चे जो इतने मार्क्स से कम मार्क्स ले रहे हैं, है ना, ऐसा कुछ डेटा खुद ही क्रिएट कर लो जैसे मैंने यहां पर खुद से ही क्रिएट किया है। तो अब मैं बिलो के लिए आपकी ही NCERT की एग्जाम्पल लेता हूं। आपकी जो एक्सरसाइज है 14.3, उसमें है आपका क्वेश्चन नंबर 3। ये डेटा हमें गिवन है, जो मैं लिख रहा हूं ये आपको एग्जाम में आपकी आंसर शीट पे नहीं लिखना होता, आपको आंसर शीट पे ग्रुप्स का ही डेटा लिखना होता है, ग्रुप्स बना के लिखना होता है, टाइम बचाना अपना, ठीक है। तो देखें आपकी एक्सरसाइज जो 14.3 है उसका ये क्वेश्चन नंबर 3 है, आपको ऐसे दिया हुआ है एज इन ईयर्स, ठीक है, एज इन ईयर्स, और यहां पर आपको नंबर ऑफ पॉलिसी होल्डर्स दिए हुए हैं, ठीक है, पॉलिसी होल्डर्स, ठीक है, और यहां पर ए जो दे रखी है इस तरह से लिखा हुआ है, बिलो 20, 20 साल से जो कम है वो कितने हैं, फिर दिया हुआ है बिलो 25, then below 30, यहाँ सब बिलो बिलो आएगा, और ये 5 का जंप चल रहा है तो 35, 40, 45, ठीक है, कहाँ तक जाना है, 60 तक जाना है, 45, then 50, 55 and then 60। ये आ गई इनकी एज, और यहाँ पर लिखा हुआ है नंबर ऑफ पॉलिसी होल्डर्स। तो मेरे बच्चे यहाँ पर आपके पास आ गया 2, फिर 6। अब इस जो ये लिख रहा हूँ ना number of policy holders, note करना इसमें क्या चल रहा है, <laughs> डिक्रीज कर रहा है कि इंक्रीज कर रहा है, देखना इधर 2 6, फिर 24, उसके बाद 45 है, 45 के बाद 78 है, 78 के बाद 89 है, 89 के बाद 92 है, 92 के बाद 98 है और लास्ट में 100 है। क्या नोटिस कर रहे हैं आप, देखो ध्यान से, मेरे बच्चे मोर देन के क्वेश्चन में क्या होता है, यहां पे सबसे बड़ा नंबर होता है और उसके बाद वो नंबर डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाते हैं। बिलो वाले क्वेश्चन में यहां सबसे छोटा नंबर होता है और उसके बाद नंबर इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाते हैं। ये देखो यहां लिखा है एज इन ईयर्स, तो वो जिनकी एज बिलो 20 है वो कितने पॉलिसी होल्डर्स हैं, 2, तो 20 से पीछे वाले। यहां लिखा है बिलो 25 तो वो 6 है। तो जब लिख रहे हैं ना बिलो 25 6 पॉलिसी होल्डर्स हैं, यार उसमें ये 2 वाले 2 ये इंक्लूडेड होता है क्योंकि यहां पर ग्रुप नहीं बनाया हुआ है। उसने लिखा है बिलो 25, तो बिलो 25 में तो बिलो 20 भी तो आएगा ना। तो ये 6 सिर्फ इसकी बात नहीं करता है, ये 6 में 2 भी इंक्लूड है। तो अगर मैं पूछूं यार 20 से लेकर 25 तक कितने पॉलिसी होल्डर हैं जिनकी एज 20 इयर्स टू 25 है, वो कितने बच्चे हैं, वो कितने पॉलिसी होल्डर्स हैं, तो आप बोलोगे 4। 6 में से 2 माइनस करना है, then 4 you have to write down. ठीक है, ये डेटा आपको गिवन है, आई होप आपको समझ में आ गई ये इंफॉर्मेशन हमें क्या चीज बता रहा है। अब यहां पर इसको जल्दी से आपने ग्रुप्स में कैसे चेंज करना है वो समझना है। देखो मेन आपका काम एग्जाम में यही है ना कि आपका टाइम सेव करना और क्वेश्चन जल्दी होना चाहिए। तो जैसे ही आपने ये बिलो वाला डाटा देखा और आपने देखा यार अब मेरे को ग्रुप्स बनाने हैं, तो इस तरह से जल्दी से ग्रुप्स बनाने हैं। मोर देन में मैंने आपको सिखाया, यहां पर जो नंबर दिख रहे होते हैं ये लोअर लिमिट्स होती हैं आपके ग्रुप्स की, यहां पर बिलो वाले में ये अपर लिमिट्स होती हैं, बिलो वाले में अपर लिमिट्स होती हैं। देखो मैं यहां पर किस तरह से जल्दी से, सॉरी जल्दी से मैं यहां पर ग्रुप्स बना रहा हूं, class intervals बना रहा हूं। तो मैंने क्या बोला, बिलो वाले में क्या होता है, ये बिलो वाले में क्या होता है, अपर लिमिट्स होती हैं। तो मेरे बच्चे आपको यहां पर ऐसे लिखना है 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55 और लास्ट में आपके पास आ जाएगा 60। ये सारे नंबर यहां पे उतार दिए। पहले वाले में कोई भी रिस्ट्रिक्शन मत डालो, पहले वाले में आप हमेशा लिखो बिलो, 0 टू 20 लिखने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है, आप जस्ट बिलो लिखो, पहला जो ग्रुप है आपका। अब यहां पर आपको देख लेना है जंप कितने का है। सर जी ये फाइव फाइव का जंप चल रहा है, तो उस हिसाब से यहां पर नंबर लिख लेने। यहां पर आपके पास आएगा 20, 20 टू 25, फिर आपके पास आ जाएगा 25 टू 35, फिर 30 टू 35, उसके बाद 35 टू 45, है ना, पांच पांच का जंप चलाते जाइए, 40, फिर 45, फिर आ गया 50 एंड then 55, that's all. तो बिलो वाले में क्या है, ये अपर लिमिट्स, फटाक से लिखे, जंप 5 का है, उस हिसाब से नंबर यहां पर आ जाएंगे, बन गए ग्रुप्स, इतना इजी है। <laughs> ठीक है, अब यहां पर आपको लिखनी है फ्रीक्वेंसी। अब फ्रीक्वेंसी यहां पर कैसे लिखनी है, यहां पे ध्यान से देखो, करना आपको पेयर वाइज ही माइनस है, जैसे मैंने आपको मोर देन में सिखाया, यहां पर भी आपको पेयर वाइज ही माइनस करना है, इसको माइनस करना है, फिर इनको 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 माइनस करना है। लेकिन यहां माइनस करते वक्त एक चीज का ध्यान रखना, पहला वाला जो नंबर है इस ग्रुप में वही आता है, बिलो 20 में आपका 2 ही आएगा, यहाँ फर्स्ट फ्रीक्वेंसी और यहाँ पर जो लिखा है वो सेम होगा। इनका जो डिफरेंस है वो आपके नेक्स्ट ग्रुप से स्टार्ट होगा, याद रखना सेकंड ग्रुप से स्टार्ट होगा। मोर देन में ऐसा नहीं होता, मोर देन में क्या होता है, मोर देन में इनका जो डिफरेंस होता है वो फर्स्ट ग्रुप में लिखते हो, जो डिफरेंस आता है वो फर्स्ट ग्रुप में लिखते हो, लेकिन बिलो वाले में जो फर्स्ट फ्रीक्वेंसी है वही फर्स्ट ग्रुप की फ्रीक्वेंसी होगी और इनका जो डिफरेंस होगा वो नेक्स्ट ग्रुप में लिखना है। This is a very important. तो यहां पर आप 6 और 2 में से माइनस करो, सर जी 4 आ गया। फिर 24 एंड 6 को माइनस करो, सर 18 आ गया। फिर 25, 24 एंड 45, सर ये आ गया आपके पास 21, ठीक है। फिर इनको माइनस करो, 8 में से 5, सर जी 3, 7 में से 4, 33। फिर इनको माइनस करो सर 9 में से 8 1, 7 में से 8 1, 11। फिर इनको माइनस करो सर it is 3, और लास्ट में, uh, second last is 6 and the last is only 2। इसका टोटल करना है जो कि करना ही पड़ेगा, फ्रीक्वेंसी निकालनी है, सॉरी मीन निकालना है या फिर आपको मीडियन निकालना है, तो इसका टोटल तो आपको चाहिए, है ना। तो देखें यहाँ पर टोटल करके देखो 100 आना चाहिए, 100 पॉलिसी होल्डर्स हैं, लास्ट नंबर बनना चाहिए। तो हम सी एफ से ही चेक कर लेते हैं। मानो इस क्वेश्चन में आपको मीडियन निकालना है तो निकालो सी एफ। तो यहाँ पर सी एफ निकालने की भी जरूरत नहीं होती बिलो वाले क्वेश्चंस में, क्योंकि बिलो वाले क्वेश्चंस में यहाँ पर ये डेटा दिया होता है, यही Cumulative Frequency होती है जो आपको मीडियन के लिए चाहिए होती है। मोर देन में नहीं होती, बिलो वाले में यही सी एफ होती है। तो here you have to write down 2, फिर आपका 6 आ गया, फिर देखो 24 आ गया, फिर इनको किया 45 आ गया, फिर इनको किया 78 आ गया, फिर इनको किया अपने 989 आ गया, फिर इनको किया 92 आ गया, फिर देखो इनको 98 आ गया, इनको प्लस किया 100, तो इसका टोटल भी भाई 100 ही आएगा टोटली की एक तरह से, that's all. तो क्या सीखा आपने? <laughs> बिलो वाला क्वेश्चन कितनी जल्दी आपने क्लास इंटरवल बनानी है, फ्रीक्वेंसी बनानी है और क्यूमुलेटिव आपने यही कॉपी कर लेनी है, that's all. इसके आगे आप मीडियन निकाल लो इसका, अगर मोड का क्वेश्चन होता तो मोड भी निकाल सकते थे। हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी आपकी ये आ गई, या आपकी एफ ज़ीरो, या आपकी एफ टू, या आपकी एफ वन, ये modal class, that's all. Mean निकालना है, मीन निकाल सकते हैं। तो अभी तक दो क्वेश्चंस में आपको मैं ये सिखा चुका हूं कि कैसे आप बिलो एंड मोर देन वाला जो डेटा है क्लास इंटरवल और फ्रीक्वेंसी में चेंज करते हैं। बच्चे इसमें कोई गलती मत करना, बोर्ड एग्जाम में इसके आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, राइट। अभी हम आपकी यही NCERT का मिसिंग फ्रीक्वेंसी वाला क्वेश्चन करते हैं, जिसमें हमें मीडियन गिवन है और दो क्लास इंटरवल की फ्रीक्वेंसी मिस है। 14.3 का ही है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और इस टाइप के मीन या फिर मोड से रिलेटेड भी आ सकते हैं मिसिंग फ्रीक्वेंसी वाला। 14.1 में भी हम एक क्वेश्चन कर चुके हैं मिसिंग फ्रीक्वेंसी वाला, बट उसमें एक ही फ्रीक्वेंसी मिस थी, ठीक है। इसमें आपको मिलेगा 14.3 में question number 2, very simple, class intervals हमें गिवन है, हम जल्दी से लिख लेते हैं। कैलकुलेशन चेक करना मैं कैसे करूंगा।
You have class intervals and they are 0 to 10, 10 10 का जंप है 20, 20 to 30, 30 to 40, 40 to 50 और ये जाना है 50 to 60। Here you have frequency and they are 5. Second group की फ्रीक्वेंसी मिस है, this is x, हमने कंसीडर कर लिया 20, 15, फिर लास्ट में आपका y और फिर आ गया 5। अब यहाँ पर कभी भी दो, अ, फ्रीक्वेंसीज अगर मिस हैं आपके पास, ठीक है, दो फ्रीक्वेंसीज अगर मिस हैं तो यार ये जो टोटल होता है ना फ्रीक्वेंसी का, एक्चुअल टोटल, वो हमें गिवन होता है। Actual total number of policy holders हैं या जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है वो एक्चुअली हमें पता रहता है। तो यहाँ पर हमें गिवन है कि फ्रीक्वेंसी का जो टोटल है that is 60। एक फ्रीक्वेंसी अगर मिस है ना, सिंगल फ्रीक्वेंसी, तब ये आपको गिवन नहीं होगा। अगर गिवन होगा वो क्वेश्चन बहुत आसान हो जाता है। लेकिन जब दो दो फ्रीक्वेंसीज मिस चल रही हैं, इसका एक्चुअल टोटल आपको गिवन होगा जो कि 60 है। एक इसने इक्वेशन बनानी है आपकी, और दूसरी इक्वेशन क्या बनानी है, ये क्वेश्चन किसका है, मीन का है, मीडियन का या मोड का है, तो उसमें से कुछ एक गिवन होगा। अब इसमें ये मीडियन वाला क्वेश्चन है तो मीडियन हमें गिवन है इस क्वेश्चन में, median is given and the median is 28.5, that's all. अब यहां पर कैलकुलेशन में बच्चे सिली मिस्टेक्स करते हैं और कई बच्चे बिल्कुल सही करके आते हैं, कोई सिली मिस्टेक नहीं होती, बट टाइम बहुत लगाते हैं। आपने टाइम कैसे बचाना है इस टाइप के क्वेश्चंस में, वो मैं आपको अभी यहां पूरी कैलकुलेशन करके बताऊंगा। जैसे मैं कैलकुलेशन कर रहा हूं ऐसे ही कैलकुलेशन करना एग्जाम में, आपका टाइम बचेगा, कोई कंफ्यूजन आपको नहीं होगी। ध्यान से देखो यहां पर मेरे बच्चे, सबसे पहले एज you know median वाला क्वेश्चन है तो आपको सी एफ चाहिए, तो आपको एक ही कॉलम और बनाना है सी एफ का, मैं जल्दी से बना रहा हूं मेरे बच्चे। Here is 5, इसमें प्लस करना है 5 प्लस एक्स, इसमें प्लस करना है 25 प्लस एक्स, इसमें प्लस करना है सर ये आ गया 40 प्लस एक्स, सर इसमें प्लस करना है तो ये वाई है, 40 एक्स प्लस वाई, सर इसमें प्लस करना है 45 प्लस एक्स प्लस वाई, और इसका एक्चुअल टोटल है 60। तो लास्ट जो Cumulative Frequency होती है वो इस फ्रीक्वेंसी के बराबर ही होती है। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं here I can take 45 plus x plus y is equal to 60। ये हमने प्लस किया इनका जो कि इतना आएगा और एक्चुअल टोटल है 60, दोनों को इक्वेट कर सकते हैं हम। यहां से आपके पास एक इक्वेशन टाइप बन गई, x plus y is equal to 60 minus 45, करो माइनस, सर ये हमारे पास आ गया 15, इसको रखो संभाल के, एक इक्वेशन हमारी बन गई, ये हमें काम आने वाली। या यहाँ से मैं कोई वैल्यू निकाल लेता हूँ, अगर निकालनी तो डायरेक्ट फिर आंसर निकाल लेंगे हम y के लिए। तो ये मेरे पास y की वैल्यू आ गई 15 माइनस एक्स, ठीक है। एक इक्वेशन आपने ऐसे बनानी है, दूसरी आपने बनानी है मीडियन से। तो देखिए हम मीडियन का पहले तो आप मुझे फॉर्मूला बताएंगे, क्या फॉर्मूला बोलो, बताइए, L plus N by two minus C F divide by F into class size, ठीक है। अब यहां पर अच्छी बात क्या है कि आपको मीडियन तो गिवन है, तो अगर मीडियन गिवन है तो लोअर लिमिट सी एफ और एफ को ढूंढने में हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, कुछ भी सोचना नहीं। मेरे बच्चे आपका मीडियन कितना है यहां पर 28.5। आप सिर्फ यहां पर वो क्लास इंटरवल बताओ जिसके अंदर 28.5 आएगा। क्या वो ट्वेंटी और, अ, टेन और 20 के बीच में आएगा? नो, क्योंकि ये तो भाई 28.5 है। तो वो वाली क्लास इंटरवल को ढूंढना है, वो आपके लिए बन जाएगी मीडियन क्लास। वहीं से लोअर लिमिट बनती है, वहीं से सी एफ मिलता है, वहीं से एफ मिलता है। तो देखो 28.5 कहाँ आएगा, 20 और 30 के बीच में आता है, यस सर। तो भाई ये आपकी बन गई है मीडियन क्लास। तो यहां से जो लोअर लिमिट है वो 20 है। तो फॉर्मूला मैंने लिख लिया है। तो हेयर मीडियन क्लास जो अभी अभी हमने ढूंढ ली वो हमारी है 20 से लेकर 30 तक। यहां से मेरे को क्या पता चला, एल, एल बोले तो लोअर लिमिट जो कि क्या है 20, और यहीं से मेरे को फ्रीक्वेंसी पता चल गई जो फॉर्मूले में यूज होती है फ्रीक्वेंसी इसके सामने वाली जो कि कितनी है 20। दो बातें, तीसरा हमें सी एफ भी पता चल गया, ये एल है भाई, तीसरा हमें सी एफ भी पता चल गया, इसके ऊपर वाली जो सी एफ है वो लेनी होती है, तो वो है हमारा फाइव प्लस एक्स, ठीक है। और क्लास साइज आपको दिख ही रहा है कितने का चल रहा है, 10 का, तो एच हमारा यहाँ पे 10 है। और एन बाई टू की बात करूं, एन बाई टू ये जो फॉर्मूले में एन बाई टू है इसकी बात करूं तो 60 का हाफ करना है, that is a 30। लिख ली सारी चीजें। अब देखो कैलकुलेशन कैसे करनी है। मीडियन कितना है 28.5 लिख लिया, ठीक है। इस मीडियन की जगह उसकी वैल्यू डाल दी। Lower limit, lower limit sir ji 20 plus N by two, this N by two sir ji 30 minus C F five plus X. यहां भी बच्चे गलती करते हैं, यहां भी बच्चे गलती करते हैं। देखो मैंने यहां पर जो सी एफ लिखी ना, it consist of two terms, तो ये वाला माइनस की वजह से ये दोनों माइनस के हो जाएंगे। तो बच्चे क्या करते हैं, ये ब्रैकेट यूज ही नहीं करते। जब आप ये ब्रैकेट यूज नहीं करोगे फिर सिली मिस्टेक हो जाएगी। दोनों को आप, अ, 5 को माइनस का लिख दोगे और एक्स को प्लस का ही रखोगे, वो गलत हो जाएगा। तो यहां पर ब्रैकेट यूज करें क्योंकि ये दो टर्म्स है यार, माइनस अंदर मल्टीप्लाई होगा दोनों के साथ, ये दोनों माइनस के होने वाले, ठीक है, ये भी आपने ध्यान रखना है। तो यहां पर आपका सी एफ आ गया, नीचे आपकी फ्रीक्वेंसी कहां है, फ्रीक्वेंसी सर जी 20 आ रखी है। ये ब्रैकेट क्लास साइज कितने का है सर जी 10 का, भाई ये कैंसिल हो गया। अब देखो कैलकुलेशन, बच्चे क्या करते हैं, इस 20 को इसके साथ प्लस करने की कोशिश करते हैं, ऐसा नहीं करना है भाई। ये 20 इस 28.5 की तरफ ले जाओ, आपस में ये माइनस हो जाएंगे बड़े आराम से। तो इस 20 को इसके अंदर प्लस करने की जरूरत नहीं है। पहला ये आपने कैलकुलेशन में हमेशा ध्यान रखना अगर इस टाइप का क्वेश्चन आ रहा है। देखो 20 में उधर ले गया, यहाँ पर चल रही है हमारी कैलकुलेशन 30, ये 5 और ये x माइनस का हो गया, ये कैंसिल करने के बाद नीचे 2 बचा। देखो 28.5 में से 20 माइनस करो, बड़े मजे से माइनस हो रहा है, इट इज 8.5। यहाँ पर 30, 30 में से 5 माइनस हो रहा है सर जी 25 अपॉन 2। अब देखो 2 इसके साथ मल्टीप्लाई करो, है ना, सिंपल कैलकुलेशन चल रही है, कर दो कैलकुलेशन, तो ये बन गया आपके पास 17। ये 25 माइनस एक्स हो गया ना मस्त कैलकुलेशन, एक्स बच्चे इधर आ गया और 25 में से 17 माइनस करो तो आपको मिलेगा 8। आगे मिसिंग फ्रीक्वेंसी फर्स्ट वाली, तो देखो x हमने निकाल दिया, यहाँ पुट कर दो तो y हमारा पहले से ही हमने लिखा हुआ है, बस आपको x का वैल्यू डालना, तो व्हाट इज y 7। इतना इजी क्वेश्चन होता है। तो यहाँ कैलकुलेशन में क्या ध्यान रखना है, इस नंबर को इसके अंदर नहीं इन्वॉल्व करना, इसको इस नंबर को दे देना है, और यहाँ खास माइनस का ख्याल रखना है इस टाइप के क्वेश्चन में, तो कभी गलती नहीं लगेगी, आंसर एकदम आपका परफेक्ट निकलेगा। ठीक है, तो ये दो क्वेश्चंस जो अभी मैंने करवाए हैं, बिलो वाला और ये वाला, इससे आपका आपकी 14.3 एकदम कंप्लीट हो गई और एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी आ गया मोर देन वाला। तो आई होप आप स्टैट में कोई भी क्वेश्चन में आप नहीं फंसोगे, बट अभी एक लेक्चर में आपको इसका और दूंगा जिसमें और अच्छे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपके लिए लेके आऊंगा। और इन तीनों, अ, मेजर्स ऑफ जो सेंट्रल टेंडेंसी हम कर रहे हैं, मीन, मीडियन, मोड, इनमें एक रिलेशन रहता है, वो रिलेशन भी हम डिस्कस करेंगे और उस पे बेस्ड भी हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे। ठीक है, तो आज के लिए इतना बचे। Thank you, bye bye and take care.